Android phone से कोई भी photo, video, documents या कोई भी data डिलीट होने पर उसे recover कैसे करते हैं, restore कैसे करते हैं यह एक application है, doctor phone करके, यह एक software है, wondershare doctor phone, यह एक paid software है इससे आप अपने phone के delete हुए photo, video या कोई भी data को recover कर सकते हैं, उसे restore कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं कैसे होता है, यहां आपको data recovery पर क्लिक करना है, connect your device to PC, अब आप अपने android phone को PC से connect कीजे, मैंने phone को connect कर दिया है, अब आप अपने phone में setting को open कीजे, यहां पर सबसे नीचे developer option है, अगर आपके phone में developer option नहीं है, तो आप यहां about phone पर क्लिक कीजे, यहां आ build number है, इससे आप साथ बार प्रेस कीजे, तो developer option यहां पर आ जाता है, developer option पर क्लिक कीजे, scroll करके नीचे आईए, usb debugging करके है, इससे आप यहां से on कर दिजे, ok पर क्लिक कर दिजे, यहां show again पर क्लिक कीजे, allow usb debugging यहां पर allow कर दिजे, connecting, मेरा phone connect हो चुका है, यहां पर contact message, call history, whatsapp message, photo, audio, video, documents, यह सभी चीजे हैं, जिने आप recover कर सकते हैं, अगर आप सभी को recover करना चाते हैं, सभी data, आप यहां select all पर क्लिक कीजे, अगर आप इन में से कुछ ऐसा है, जिसका data आप नहीं recover करना चाते हैं, जिससे video का नहीं करना चात हैं, audio बनाएं, तो आप उसको uncheck कर दीजे, फिलाल मैं स्रिफ photo का backup लेकर करके आपको दिखाता हूं, अब आपको यहां next पर click करना है, getting device information now, scanning device please wait, आप यहां पर देख सकते हैं, 5300 बांग पर फोटो मैंने delete किये हुए थे, जो कि recover होने के लिए वापस आ चुके हैं, इन सभी फोटो को recover करने के लिए, restore करने के लिए, आप यहां पर click कीजे, सभी फोटो select हो जाता है, यहां नीचे दो option मिलता है, restore to device, recover to computer, अगर आप restore to device करते हैं, तो आपके phone में यह restore हो जाएंगे, अगर recover to computer करते हैं, तो आपके laptop में यह सभी फोटो सैप हो जाएंगे, तो फिलाल मैं recover to computer करता हूं, यहां पर आप ध्यान दीजेगा, अगर आप अपने data को restore करना चाहते है तो आपको इसका pro version लेना पड़ेगा, तो फिलाल मैं recover to computer करता हूं, यहां आपको recover पर क्लिक करना है, फाइल recover, इसे recover होने में काफी time लगता है, तो मुझे इसकी ज़रत नहीं है, तो मैं इसे यहां से cancel कर देता हूं, लेकिन जितना यह recover हो चुका है, वो मेरे laptop में सेव हो जिसे मैं आपको दिखाता हूं, फिलाल जितने photo restore हो चुके हैं, वो इस folder में है, जिसे आप देख सकते हैं, यह सभी हैं, जो restore हो चुके हैं, तो इस तरह से आप अपने phone से delete data को recover कर सकते हैं, तो ऐसे useful जानकारी के लिए आप हमारे channel को subscribe जरूर कीजेगा, वीडियो देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद,